आप सभी का स्वागत है सक्सेस की 98 में। और जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। बहुत जन जब से बजट पास हुआ है, बहुत जन एक ही सवाल पूछ रहे हैं, भैया जो आपका एनटीपीसी का आरआरबी ग्रुप डी एसएससी का जो फॉर्म निकला था 2019 में, उसका जो एग्जाम है अब स्टेट के अंदर होगा क्या? ये होता क्या है मैं आपको पूरा समझाऊंगा और बताऊंगा, एक एक चीज आपके आंसर दूंगा और एग्जाम कब तक होगा ये भी इसके बारे में थोड़ा जानकारी दूंगा। लेकिन आप एक ही बात बोल सकते हो आज के लिए सरकार के लिए कि बड़ी बड़ी बातें बड़ा पाव खाते। दीवार के ऊपर सर जितना पटकोगे दीवार को कुछ असर नहीं पड़ता है। तो आज के डेट में जो सरकार है ना, वो आप दीवार मान सकते हो, उसको कुछ असर ही नहीं पड़ रहा है, अपने बात पर सरकार नहीं रह रही है। इसीलिए मैंने बोला बड़ी बड़ी बातें बड़ा पाव खाते। सरकार की बुराई नहीं कर रहे हैं, यहां पर बात कर रहे हैं एजुकेशन को लेकर, शिक्षा को लेकर, थोड़ा भी ध्यान नहीं है। देखो नॉर्मल आप समझ लो एक बात, तो पहले अगर बात करें जो आपका एग्जाम फॉर्म निकला था एनटीपीसी का या ग्रुप डी का या एसएससी का, वो एग्जाम अब इसके अंडर होगा क्या, समझाऊंगा ये क्या है। तो आप मानकर चलो 99% जो चांसेस है वो ना के बराबर इसके अंडर आपका एग्जाम नहीं होगा। जो नोटिफिकेशन पहले आउट हो चुका है वो अब नहीं होगा, और ये लागू होते होते कम से कम आपका 7-8 महीना और लगेगा, ठीक है। और आप जो बोलोगे भैया 8-9 महीना मार्च में आपका एसएससी का एग्जाम है, सीजीएल का, सीएसएल का, तो नहीं हो सकता। तो बोल सकते हो अब जो नए बजट में जो बात किया जा रहा था इसको लेकर, उसके अंडर कम से कम 19 वाला एग्जाम जिसका नोटिफिकेशन आउट हुआ है वो कम से कम इसके अंडर बिल्कुल नहीं आएगा। ये अपना कट टू कट क्लियर रखना, ठीक है। दूसरा बात ये है क्या, इसके लिए मैंने लॉन्ग वीडियो बनाया है, आप सभी को पहले ही बता दिया था, थोड़ा शॉर्ट में समझा दे रहे हैं, सभी को समझ में आएगा ये है क्या। इसको बोलते हैं हम सभी कॉमन ELIGIBILITY test. ये है क्या भैया? देखो पहले तो सरकार को बहुत कुछ सोचना पड़ेगा, उनका मैनेजमेंट बिल्कुल ठीक नहीं है, बिल्कुल रद्दी, कूड़े के भाव के समान उनका मैनेजमेंट है। बस वोट चाहिए, कैसे भी दो वोट दो, कुछ सोचती नहीं है सरकार। मैनेजमेंट पूरा निकम्मा निकारा है भाई। आप मानकर चलो या कोई भी क्षेत्र आप उठा लो, जो बोलते हैं वो करते नहीं है। इसलिए मैंने बोला बड़ी बड़ी बातें बड़ा पाव खाते, क्योंकि आप नॉर्मल समझो आपका एनटीपीसी का एग्जाम जो है या ग्रुप डी का एग्जाम जो है वो ढंग से कंडक्ट करवाया नहीं जा पा रहा है। एक एग्जाम को आप ढंग से नहीं कंडक्ट करवा पा रहे हैं, अपने बात पर नहीं रह पा रहे हैं। एक साल होने वाला है एनटीपीसी के फॉर्म को निकलते निकलते, और आप अपने मुंह से बोले थे कि एग्जाम जो है सितंबर अक्टूबर में होगा, उसके बाद भी 4 महीना आपका जो है वो चला गया है। आपकी बात कर रहे हैं, आपको खराब नहीं लगना चाहिए, आप ही की बात कर रहे हैं भाई, आप ही की बात कर रहे हैं।
और स्टूडेंट जो है वो पैसा दे देकर फॉर्म फिलअप किए। और इतना तक आपको बोल दे रहे हैं, 18 में जो एग्जाम हुआ आपका ग्रुप डी, आरपीएफ, एएलपी, उसके बाद जेई, कितने सारे स्टूडेंट मैसेज करते थक गए मुझे मैसेज करते करते, ना जाने कितने चैनल वालों को कि भैया मेरा पैसा रिफंड नहीं आया। कुछ बोलते आ गया, बहुत लोग बोलते मेरा पैसा रिफंड नहीं आया। जिनका पैसा नहीं आया सरकार बोलती भी नहीं है, लिंक कभी एक्टिव करती है कभी डीएक्टिवेट कर देती है। मजाक चल रहा है बच्चों के साथ, पता नहीं बच्चे भी कभी बोलते बोलते थक जाते हैं, फिर सोचते हैं 200-300 रुपया के लिए कौन इतना दिमाग लगाए, चलो पढ़ाई पर लगाते हैं। पढ़ाई पर तो लगा दिए, लेकिन एग्जाम का डेट से मजाक चल रहा है, 1.5 साल होने वाला है। अब मानकर चलो ये 4 एग्जाम में कितने बच्चे फॉर्म फिलअप किए होंगे, अनुमान है, अंदाजा है, जिनका पैसा रिफंड नहीं आया, समझ सकते हैं कितना पैसा होगा, ये आप समझ रहे हैं कितना पैसा सरकार मार ली है। भैया सरकार कैसे, सरकार ही मारी है। अगर पैसा नहीं है तो क्या हुआ, रेल मंत्रालय क्या किया, पैसा कहां गया पैसा, आपको समझना पड़ेगा। दूसरी बात समझो, जो मैं आपको समझा रहा हूं ये है क्या, ये चीज है क्या भाई। देखो जेन्युइन होकर ना ऐसा स्टूडेंट सोचना, फालतू बात मत करना, पार्टी पॉलिटिक्स को सपोर्ट नहीं करना। यहां पर बात करें गलती किए हैं तो सुनना पड़ेगा, वोट दिए हैं, नॉर्मल बात है। यहां पर मान लो ये क्या है, यहां पर सरकार क्या बोल रही है, अब आपको बस एक एग्जाम देना है, ये एग्जाम देंगे, और ये सही भी है सही नहीं भी है, एडवांटेज भी है डिसएडवांटेज भी है इसका। देखो एक शॉर्ट में समझाऊंगा, इसके ऊपर लॉन्ग वीडियो मैंने बनाया है। एक एग्जाम देना है, मान लो इसके अंदर एग्जाम कौन देगा, जितने भी रेलवे के स्टूडेंट है, एसएससी के स्टूडेंट है, जितने भी बैंक वाले स्टूडेंट, सब एग्जाम एक साथ देंगे। और वो कौन सा एग्जाम देंगे, ये एग्जाम देंगे। जितने स्टूडेंट बैठे, मान लो टोटल 10,000 स्टूडेंट जो है वो एग्जाम दिए हैं, 1,000 स्टूडेंट जो है वो प्री एग्जाम क्वालिफाई किए, उनको अब जो प्री क्वालिफाई किया उनको क्या देना पड़ेगा, मेंस एग्जाम देना पड़ेगा। तो इसका काम है प्री एग्जाम कंडक्ट करवाना सभी बच्चों का एक साथ, रेलवे, एसएससी और बैंक। अब मान लो 1000 स्टूडेंट जो है वो क्वालिफाई किए हैं, इस 1000 में मान लो 200 रेलवे वाले हैं, ठीक है, मान लो यहां पर आप सभी 300 कौन है, एसएससी वाले हैं। अब मान लो 500 कौन है, 500 रेलवे वाले हैं, ये बैंक वाले हैं, ये एसएससी वाले हैं, ये आपके रेलवे वाले हैं। इसका काम है बस प्री एग्जाम कंडक्ट करवाना। उसके बाद मेंस एग्जाम जो है अलग अलग संस्था जो रेलवे एग्जाम कंडक्ट करवाती है, जो एसएससी करवाता है, जो बैंक करवाता है, उनको सौंप दिया जाएगा मेंस वाले स्टूडेंट के लिए। अब अपना अपना बच्चों को पकड़िए, उनका एग्जाम करवाइए कंडक्ट। इनका काम है बस प्री एग्जाम कंडक्ट करवाना। लेकिन सोच यहीं पर एक सोच आता है, आप ढंग से एक एग्जाम को कंडक्ट नहीं करवा पा रहे हैं और आप एक नई चीज की तैयारी कर लिए जहां पर सभी स्टूडेंट को लेकर आया जा रहा है, फिर तो भीड़ बढ़ जाएगा और सही तरीके से एग्जाम करवा पाएंगे कि नहीं करवा पाएंगे, इस पर एक प्रश्न चिन्ह उठता है। समझ रहे हैं? अगर एक भी शिफ्ट का पेपर लीक हो गया, तो वो इशू कितना बड़ा बन सकता है आप समझ सकते हैं। ये भी बोल सकते हो भैया टाइम बचेगा, पैसा बचेगा, सही है, ये भी एक एडवांटेज है इसका, डिसएडवांटेज भी है। अगर सही से एग्जाम नहीं हुआ तो, पेपर लीक हो गया तो कब तक टाला जाएगा। और यह भी बात है, अगर एक एक एग्जाम को एक एक साल तक टाल दिया जाता है, जैसे एनटीपीसी के बारे में चू तक खबर नहीं है, सरकार बोल तक नहीं पा रही है एग्जाम कब होगा नहीं होगा, यहां पर एक साल तो कम से कम बर्बाद हुआ ना। तो सरकार जब अगला रेलवे का फॉर्म निकालेगी तो कम से कम यह बात उनको बोलना भी चाहिए ना कि आपका मैंने एक साल बर्बाद किया है, अगले फॉर्म में जिनका जिनका रेलवे ने एक साल बर्बाद किया है उनकी उम्र की सीमा जो है वो 2 साल 3 साल बढ़ा दी गई है। क्यों रेलवे का उम्र जो क्राइटेरिया है उनको बढ़ाया क्यों गया? तो नीचे में एक नोट्स लिखा हुआ होना चाहिए कि रेलवे ने बहुत सारे बच्चों का 1-2 साल बर्बाद किया है एग्जाम के पीछे, इसीलिए नई भर्ती में 1-2 साल जो है उम्र बढ़ा दिया गया है। रेलवे करेगा नहीं करेगा रेलवे? तो कैसे बर्बाद कर सकते हैं एक एक साल? कितने लोग फॉर्म भरे, कितने लोग ना उम्मीद हो रहे, पढ़ने तक का मन नहीं कर रहा है। आप समझ सकते हैं ये सब चीज क्या हो रहा है। और एक चीज यार, इतना बड़ा बड़ा बात, ऐसा नहीं सरकार को पता नहीं चल रहा है, रोज नया नया बहाना मिल रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। देखो कहीं ना कहीं गेम तो खेला जा रहा है भाई, ये तो आप बोल सकते हो नॉर्मल। आपने देखा होगा ऐसे कितने सारे एग्जाम में हो रहा है, कितना गंदा मजाक किया जा रहा है। आपने देखा होगा आरआरबी जेई के एग्जाम में क्या हुआ था, वेस्ट बंगाल का कलकत्ता का 2 सेंटर पकड़ा गया था जो चीटिंग करवा रहा था ना। सरकार क्या की, ऐसा 2 पकड़ा गया तो पकड़ लिया गया बच्चों के द्वारा, तब सरकार को पता चला। ऐसे इंडिया लेवल में कितने सेंटर है, कितने जगह चीटिंग हो रहा है भाई। 2 जगह पकड़ा गया तो पता चल गया कौन पकड़ा, स्टूडेंट। पूरे इंडिया में कितने जगह हो रहा होगा पता चल रहा है, जहां पकड़ा गया नहीं, जहां नहीं पकड़ा जा रहा काम चल रहा है ठीक से। तो ऊपर से डिसीजन क्या लिया गया रेलवे की तरफ से, सबसे गंदा डिसीजन कि उस 2 दिन का पेपर जो है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। यार कैंसिल करने, जैसे ही सरकार बोलती है कैंसिल किया जाएगा, कम से कम वहीं पर क्या है वो गंदा मजाक कर रही है, गंदा मजाक कर रही है। पेपर कैंसिल करना समाधान नहीं है। अब डायरेक्ट बोलो वो 2 सेंटर्स आजीवन के लिए प्रतिबंध हो गया, तो अगला सेंटर जो करवा रहा है वो सोचेगा, लेकिन क्या कर रही है, कैंसिल हो गया। कैंसिल करना बड़ा बात नहीं है, ठीक है कैंसिल हो गया, या ऐसा करो, बहुत सारे सेंटर पर हो रहा है, वहां पर क्या करेंगे। इसीलिए मैं बार बार बोलता हूं, हमेशा मेरा मानना है जहां पर पेपर लीक हो रहा है उस सेंटर को आजीवन बैन लगा दिया जाना चाहिए। उसके बाहर, स्कूल के बाहर, कॉलेज के बाहर एक नेम प्लेट लगा दो कि आजीवन बंद, काम खत्म।
काम खत्म। यहां पर स्टूडेंट के लाइफ से मजाक हो रहा है उस सेंटर में, और उसके ऊपर सरकार बोलती है बस कैंसिल हो गया। इसका मतलब सरकार भी कहीं ना कहीं मिली है, मिली है ना यार। बैन लगाने पर क्या प्रॉब्लम है आप सभी को बताओ? अगर इसके ऊपर बैन लगाएंगे तो कितने सारे सेंटर टेंशन में है, कितने सारे टेंशन सेंटर सोचेगी मेरे ऊपर भी बैन लगेगा या ऐसा नहीं कर सकते, लेकिन पेपर कैंसिल किया गया, मजाक ही हो रहा है ना। रिफंड नहीं आया अभी तक, तो मजाक ही चल रहा है ना। एक साल हो गया एग्जाम नहीं कंडक्ट करा पा रहे हैं, कुछ बोला तक नहीं जा रहा, तो मजाक ही चल रहा है ना। क्या हो रहा है? लाखों करोड़ों का धंधा चल रहा है मार्केट में, आपको विश्वास नहीं है यार, लाखों करोड़ों रुपए का धंधा चल रहा है। कमाने वाले करोड़पति भी बन गए, कमाने वाले करोड़पति भी बन गए, सच्चाई बता रहे हैं, नहीं पता है तो सुन लीजिए। देखो हर एक इंस्टीट्यूट करोड़पति बन गया कमाकर, हर एक सेंटर, कहीं भी जाओ, दिल्ली, इलाहाबाद, कलकत्ता, इंडिया के कोना कोना में जो टीचर है कमाकर लाल हो गए भाई, सच्चाई बता रहे हैं। देखो एक साल हो गया, आपको टीचर क्या बोलता है, जुलाई में एग्जाम होगा, अगस्त में एग्जाम होगा, सितंबर में, अक्टूबर में, नवंबर में, दिसंबर में, यानी हर महीना में पूरे विश्वास के साथ आपको एक नया डेट उस टीचर के द्वारा बताया जा रहा है, क्योंकि आप उस टीचर के ऊपर आंख बंद कर कर विश्वास कर रहे हैं, तो आपको उस टीचर की बात सही लग रही है। सर बोले अगस्त में होगा तो होगा, सर को कुछ इंफॉर्मेशन है, फिर सर बोलते हैं सितंबर में पक्का होगा, अगस्त में फिर, अरे, और इस बीच अपना धंधा भी बेचा जा रहा है, बच्चों को डराया जा रहा है अगला महीना एग्जाम है, आप कोर्स करो, कोर्स करो, कोर्स करो, कोर्स करो, क्रैश कोर्स लो, ये लो, वो लो, और इस बीच बच्चे को डर भी है, उनका कोर्स स्पीड से किना जा रहा है। लेकिन मैं हमेशा बोला हूं, हमेशा जो भी मेरे भाई बहन मेहनत करते हैं, पढ़ते हैं, एक ही बात उनको मैं बोला हूं भाई, एक ही बात हमेशा, मेरा कोई भी वीडियो आप उठाकर देख लेना, हालांकि बहुत सारा वीडियो पढ़ाई के ऊपर ही बनाता हूं, मैंने हमेशा आप सभी को क्या बोला है, एक ही बात बोला है कि जब तक रेलवे की तरफ से ऑफिशियल अनाउंसमेंट कुछ भी नहीं हो जाता, अगर चू तक का न्यूज नहीं आता ना, उस दिन से आप मान लेना आपके एग्जाम में 1.5 महीने का टाइम है। मैंने हमेशा वीडियो में बोला है, जैसे आज कोई न्यूज नहीं आया तो आज से मान लो आपके हाथ में अभी भी 1.5 महीने का टाइम है, क्योंकि आपने देखा होगा रेलवे पास, ST, OBC, फिर एग्जाम से पहले एडमिट कार्ड, फिर एप्लीकेशन स्टेटस, ये सब प्रक्रिया करने में 1.5 महीने का टाइम लग जाता है। अगर आज से 1.5 महीने बाद भी एग्जाम नहीं हुआ, कुछ इंफॉर्मेशन नहीं आया, तो उस दिन से भी मान लेना 1.5 महीने के बाद एग्जाम है। लेकिन अभी आपको करना क्या है, सभी को चाहते हैं कि भैया मुझे रेलवे में जॉब करना है, तो मैं एक ही बात बोल सकता हूं आप सभी को, जो भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं, मैं एक ही बात बोलूंगा आप सभी को, आप जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अपने टॉपिक को एक साल से पढ़ रहे हो, उस टॉपिक पर और काम करिए, स्पीड बढ़ाइए। देखो मेरा कमी, मैं पूरा परफेक्ट बन पाया हूं कि नहीं पाया एग्जाम से पहले, पूरा काम करो, परफेक्ट बनाओ अपने आप को, ताकि एग्जाम जब दे दो तो ये लगे मुझे बहुत मौका मिला और कोई कमी नहीं रहेगी मेरे अंदर। एग्जाम से निकलने के बाद अफसोस ना हो कि ये नहीं कर पाए, ये नहीं हो पाया, तो वो चीज नहीं होना चाहिए। इसीलिए जितना भी टाइम मिल रहा है अपने आप को परफेक्ट बनाओ। समझ सकते हैं आप सभी का भी प्रॉब्लम, एग्जाम नहीं करवा रही है सरकार, क्या बोलूं, ये तो वही बात हो गया, दीवार के ऊपर अपना सर पटक रहे हैं और कुछ दीवार को असर ही नहीं पड़ रहा है। खैर छोड़ो, तैयारी अच्छे से करो, यही बोलूंगा। और स्टेट के अंदर आपका एनटीपीसी का एग्जाम तो कम से कम इस बार नहीं होगा। और डिसलाइक करने वाले करेंगे, फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आप सभी को पता है इस वक्त माहौल ऐसा बना दिया गया, कुछ भी बोलो आप छोड़िए।